Hello friends, welcome back to my channel. आज हम बना रहे हैं टोडलर के लिए protein rich, fibre rich powder. So let's get started. तो यहाँ पर हमें चाहिए वन कप oats. इसको हमें ड्राई रोस्ट करना है तब तक जब तक ये ब्राउन ना हो जाए। अब देखिए, इसको मैं बिल्कुल ड्राई रोस्ट कर रही हूँ। इसमें मैंने कोई भी घी वगैरह ऐड नहीं किया है और इसको मैं अभी five to ten minute dry roast करूँगी। देखिए, अब ये ब्राउन हो गए हैं रोस्ट करते करते और अच्छा कलर आ गया है। अब हम इसको थोड़ा ठंडा होने के लिए रखेंगे, जिससे कि ये ठंडा हो जाए। और अब हम इसको गैस ऑफ करके ठंडा होने रखेंगे, जिससे ये जल्दी से जल्दी ठंडा हो जाए। ये बहुत ही टेस्टी बनता है। आप देखिए, अब मैं इसको ग्राइंड करूँगी। ग्राइंड करने के बाद इसमें मैं क्या ऐड करूँगी, इसको निकाल लूँगी बाउल में और इसमें थ्री फोर्थ कप में raggi flour यूज़ करूँगी, जो प्रोटीन रिच आटा होता है, फ्लोर होता है। It's very good for health. और आप इसको जब मन करे तब इसका आप हलवा टाइप कुछ बना सकते हैं बच्चों के लिए, जो कि बहुत टेस्टी और बहुत हेल्दी होता है। बच्चे इसको बहुत लाइक करते हैं। आप इसको maximum I think thirty days तक आप इसको स्टोर कर सकते हैं और बच्चों को खिलाइए, क्योंकि ये बहुत हेल्दी आटा होता है। इसको आप जब भी बनाएंगे बच्चे बहुत शौक से खाएंगे। इसको इस तरीके से बॉक्स में ऐड रख लीजिए। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इसको शेयर करिएगा, लाइक करिएगा। Thank you for watching.